हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं विवेक फ्रॉम FinTaxpro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड टैक्सेशन की। एंड आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं एमसीए के वर्जन 3.0 के बारे में। सो वर्जन 3 जो है एमसीए का वो आ चुका है। एलएलपीज के लिए स्पेशली ये वाला वर्जन आया है, जहां पर एलएलपी वेब बेस्ड जो है फॉर्म्स आए हैं। चाहे LLP Incorporation की बात हो, चाहे एलएलपी की जितनी Returns होती हैं, तो उसके लिए वेब बेस्ड जो है सारी आपके फॉर्म्स होंगे। सो एक कंप्लीट ओवरव्यू लेंगे एमसीए के वर्जन 3.0 का। सो गाइस चलिए विदाउट एनी फर्दर do चलते हैं सीधा स्क्रीन पे एंड स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। सो गाइस चलते हैं एमसीए के ऑफिशियल वेबसाइट पर mca.gov.in पर, और यहाँ पर जब आप जाएंगे तो अभी दोनों के दोनों जो आपके वर्जन्स हैं वो यहाँ पर एक्टिव हैं। पुराना वाला वर्जन 2 भी यहाँ पर एक्टिव है और वर्जन 3 भी एक्टिव है। वर्जन 2 जो है वो स्पेशली आपका काम आएगा जब आपको कंपनी के लिए फाइलिंग करनी है, कंपनी की Returns फाइल करनी है, वो वहाँ पर आपको वर्जन 2 की हेल्प से काम करना है। वर्जन 2 में बेसिकली आपको पीडीएफ फॉर्म्स डाउनलोड करने होते हैं, उसमें अपना फॉर्म फिल करना है, फिर डीएससी अटैच करना है, then उसको अपलोड करना होता है। वो भी एक बहुत हेक्टिक टास्क होता है, उसके अंदर भी काफ़ी सारे इश्यूज आते हैं, एरर्स आते हैं, डीएससी नहीं अटैच होता, बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस वहाँ पर भी आती हैं। अगर बात करें वर्जन 3 की, तो वर्जन 3 के अंदर ये स्पेशली एलएलपीज़ के लिए अभी आया है, कंपनीज़ के लिए वर्जन 3 हमारा नहीं आया है। और एलएलपी के जितने भी फॉर्म्स होते हैं, Returns होती हैं, वो अब वेब बेस्ड हो गई हैं, तो वेब बेस्ड आप उसको फाइल कर सकते हैं। बट ये मुद्दों जो चैलेंजेस हैं वो भी मैं आपको समझाऊंगा। सो आ चुके हैं हम ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पर आप माई एप्लीकेशन, my work space में आप जाएंगे तो ये लॉगिन करने का आपका आएगा, जो पुराना वाला पोर्टल होता है, जो पुराना वर्जन 2 है, वह यहाँ पे आप लॉगिन कर पाएंगे। और माई एप्लीकेशंस में आप जाएंगे तो ये आपका एलएलपी के लिए जो नया वाला वर्जन है वहाँ पे आप लॉगिन कर पाएंगे। तो जो आपका सेम आईडी पासवर्ड है, आपको अलग अलग आईडी पासवर्ड नहीं बनाना, आपका जो है दोनों जगह पे सेम आईडी पासवर्ड काम करेगा। नहीं करता तो कुछ टेक्निकल इश्यूज अभी स्टार्टिंग में देखिए, हर कोई भी चीज़ इंप्लीमेंट होती है तो आते हैं, थोड़ा सा आप वेट कर लीजिए या फिर कस्टमर केयर पर आप जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, तो आपको जो है हेल्प मिल जाएगी। सो, हमारे केस में तो वैसे हमारा जो पुराना पासवर्ड था, ID password, user ID password, वो यहाँ पर काम कर रहा है। तो लॉगिन फॉर LLP फाइलिंग जब हम करेंगे तो हमारा यहाँ पर लॉगिन हो जाता है और जितनी एलएलपी के जो फॉर्म्स वगैरह हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये पुराना वाला जो वर्जन 2 के फॉर्म्स हैं वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली आए हैं वर्जन 3 के अंदर। सो, थोड़ा सा आपको एक क्विक ओवरव्यू देता हूँ इसके अंदर कि क्या क्या इसके बेनिफिट्स रहने वाले हैं और क्या क्या फीचर हैं इस वर्जन 3 के। सो यहाँ पे आप माई सर्विसेज में जाएंगे, माई सर्विसेज में आपको काफ़ी सारी सर्विसेज दिखेंगी। सो मेन जो दो सर्विस हैं जिस पे आज हम फोकस करने वाले हैं, एलएलपी ई फाइलिंग और उससे रिलेटेड जो सर्विसेज होती हैं, तो वो सारी की सारी आज की डेट में अब जो है पूरी वेब बेस्ड होने वाली हैं। आपको पीडीएफ डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, जो ई लिप फॉर्म होता है हमारा उसको पीडीएफ के लिए ज़रूरत नहीं है, वेब बेस्ड आपका वो काम हो जाएगा। बट उसमें कुछ इशूज़ आ रहे थे, एक छोटी सी अपडेट भी मैं आपको दे देता हूँ। तो अभी जो है गवर्नमेंट ने क्या किया है, दोनों साइमल्टेनियसली चलेंगे। तो अगर आप पीडीएफ वाले फॉर्मेट में डीएससी अटैच करके करना चाहते हैं वर्जन 2 में, वहां भी आप कर पाएंगे, और वेब बेस करना चाहते हैं यहाँ भी आप कर पाएंगे। तो दोनों साइमल्टेनियसली काम करेंगे अभी, क्योंकि नए वाले में डीएससी अटैच करने में काफ़ी इश्यूज आ रहे हैं, जो कि मुझे फीडबैक मिला है उसके बेसिस में मैं आपको बता रहा हूँ। बट और नया पोर्टल है, धीरे धीरे इसके अंदर चेंजेस आएंगे और इसमें इंप्रूवमेंट होंगी।
सो, यहाँ पर LLP ई फाइलिंग में आप जाएंगे तो आप रन कर सकते हैं। रन तो पहले भी ऑनलाइन ही हमारा होता था और अब भी वो ऑनलाइन ही होगा। जो आपका LLP रन होता है, फिर LLP Incorporation है, ये भी ऑनलाइन है। उसके बाद जितने फॉर्म्स है, फॉर्म थ्री आपको LLP Incorporation के बाद फाइल करना होता है वो, और उसके बाद फॉर्म नंबर एट और ये इलेवन, ये दो कंप्लाइंसेज होते हैं जो कि हर एक LLP को जो है वो फॉलो करने होते हैं। ये दोनों फॉर्म्स फिल करने होते हैं। ये फॉर्म्स भी अब ऑनलाइन आप फाइल कर सकते हैं। उसके अलावा देखिए काफ़ी सारे फॉर्म्स हैं जो कि एज एंड when जब उसकी रिक्वायरमेंट होती है तो वो भी आप जो है ऑनलाइन फाइल कर सकते हैं। आपको पीडीएफ वाला जो यूटिलिटी होती है उसको डाउनलोड करके अटैच करने की ज़रूरत नहीं है। वेब बेस्ड फॉर्म यहाँ पर हो चुके हैं। तो आपको एक बार रन LLP करके मैं एक बार छोटा सा दिखा देता हूँ किस तरीके से। इसमें भी थोड़ा सा चेंज आया है, ज़्यादा चेंज नहीं है इसमें। डिटेल्स आपकी सिमिलरली वो है। तो जब आप रन करेंगे LLP तो देखिए थोड़ा सा इंटरफेस चेंज हुआ है। पहले का इंटरफेस थोड़ा सा ब्लैक टाइप का होता था, अब थोड़ा सा ब्लू टाइप का कर दिया इन्होंने। सो सिमिलरली डिटेल्स वही सेम है जो पहले हमको डालनी होती थी। अगर आप न्यू Incorporation है तो यहाँ पर तो कुछ नहीं आएगा आपका, आपको यहाँ पर नीचे डालना होता है प्रपोज नेम आपका क्या है, उसके बाद जो अटैचमेंट्स होती हैं वो आपको यहाँ पर ऑटो चेक फॉर्म आपका यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद आप सबमिट कर सकते हैं। और जो फीस होती है टू हंड्रेड रुपीज़ की, वो फीस आपको यहाँ पर सबमिट करनी होती है। जो कंडीशंस थी लॉ में कोई ऐसा चेंज नहीं है, कंडीशन सेम है। आपका नेम जो है किसी और के नेम से मैच नहीं होना चाहिए, ट्रेडमार्क का वायलेशन वहाँ पर नहीं होना चाहिए, तो एज it is name किसी और का नहीं होना चाहिए जो LLP या कंपनी के लिए आप यहाँ पर अभी हम LLP के लिए रन कर रहे हैं, तो वो यहाँ पर वो सारी कंडीशंस जो हैं वो अभी भी चेक होंगी और उसके बाद आपका फॉर्म अप्रूव होगा। तो जो प्रोसीजरल काम है वो वैसे के वैसे ही रहेगा। जो आपका यूज़र इंटरफेस जिसको यूआई हम बोलते हैं वो यहाँ पर चेंज किया गया है। तो ये मैंने आपको जो रन होता है LLP का रन होता है वो मैंने आपको दिखाया। इसी तरीके से बहुत सारी सर्विसेज हैं। फॉर एक और दिखा देता हूँ आपको, फाइलिंग जो ई हमारा फॉर्म होता है वो भी यहाँ पर फाइलिंग इनकॉर्पोरेशन फॉर्म जो है ये भी यहाँ पर ऑनलाइन तरीके से आप कर सकते हो। बट इसमें जो मुझको अभी फीडबैक मिला क्योंकि रिसेंटली ये पोर्टल आया है, तो यहाँ पर डीएससी जो अटैच होता है लास्ट में, तो डीएससी अटैचमेंट के टाइम पे इश्यूज आते हैं। और येस, डीएससी अटैच की, की जहाँ पर बात आती है, चाहे आप GST ले लीजिए, चाहे आप Income Tax ले लीजिए, ट्रेडमार्क ले लीजिए, जहाँ पर भी डीएससी अटैचमेंट की बात आती है तो वहाँ पर टेक्निकलिटीज़ आती हैं। तो इससे रिलेटेड जो भी यूज़र मैनुअल है या जो भी गाइडेंस नोट्स हैं वो अभी आएंगे। आ, मैं भी इस पर थोड़ा काम करूंगा, तब आपको डिटेल वीडियो भी उससे रिलेटेड हर एक टॉपिक से रिलेटेड डिटेल वीडियो मैं बताऊंगा। ई-लिप जो पीडीएफ वाली होती है उसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, अगर आप पीडीएफ वाला देखना चाहते हैं ऊपर आई बटन में लिंक दे दूंगा, वहां से देख लीजिएगा। बाकी जो इस वाले पोर्टल के ऊपर वर्जन थ्री के ऊपर किस तरीके से आपको LLP इनकॉर्पोरेट करनी है उसके लिए जो है मैं आपको धीरे धीरे जो है नई वीडियोज़ बनाऊँगा, उसमें मैं डिस्कस करूँगा वेब बेस्ड किस तरीके से आपको एप्लीकेशन फिल करनी होती है। एप्लीकेशन सेम है जो आपका पीडीएफ होता था उसको उन्होंने वेब बेस्ड कर दिया है सिंपली। सो, यहाँ पर इसके अंदर आपको अपना जो प्रपोज या फिर अप्रूव्ड नेम यहाँ पर डालना है, सेव एंड कंटिन्यू करना है। जैसे आपका GST में आपने देखा होगा तो GST अब पूरा का, जैसे Income Tax वैसे अच्छा एग्जांपल है अगर हम उसको ले तो, क्योंकि Income Tax का पिछले साल तक जो पुराना वाला उनका वर्जन होता था वहाँ पर भी क्या होता था, ऑफलाइन यूटिलिटीज़ होती थी। तो इस बार क्या किया, income tax one even ITR two और थ्री को भी इन्होंने वेब बेस्ड कर दिया है। तो उसी तरीके से अब एमसीए को भी ये क्या कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, जो पीडीएफ वाला जो स्ट्रक्चर होता है वो काफ़ी पुराना स्ट्रक्चर हो गया है, उसको भी अभी वेब बेस्ड स्ट्रक्चर जो है करने के प्रयास में है गवर्नमेंट, और काफ़ी अच्छा स्टेप है। वेब बेस्ड काम हो जाता है तो आपको वो पीडीएफ डाउनलोड करना, फिर अपलोड करना, और पता है अगर आप काम करते हो तो कितनी एरर्स वहाँ पर आती हैं, बहुत इश्यूज वहाँ पर आते हैं। तो ये देखिए पूरा प्रोसेस यहाँ पर ऑनलाइन कर दिया गया है। सो गाइज, मैंने एक क्विक ओवरव्यू दिया आपको आज LLP जो हमारा वर्जन 3 आया है उससे रिलेटेड। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। बहुत सारे टेक्निकलिटीज़ हैं, बहुत सारी दिक्कत आ रही हैं, एग्री। आपको क्या क्या इश्यूज आ रहे हैं अगर आप काम करते हैं ROC और एमसीए के अंदर, so please do comment that, comment section में मुझको बताइएगा। वी विल ट्राई कि किस, कि उसको कैसे रिजॉल्व किया जाए, उसको हम देखेंगे। और जो इश्यूज आ रहे हैं मैं उसको भी चेक करता हूँ कि कैसे जो डीएसजी वाला इशू है उसको कैसे रिजॉल्व करना है, क्योंकि नया पोर्टल है, हमको भी थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको समझने में। आशा करता हूँ इस वीडियो आपको आज की पसंद आई होगी। Thank you so much for joining today session. और जुड़े रहिए नए वाले LLP फॉर्म जो है वेब बेस्ड, उसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियोस भी आपको बहुत जल्दी मिलेगी हमारे चैनल FinTaxpro के ऊपर। Thank you so much guys for joining today session. Have a great time. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.